नबसकर दोस्तों नोलुज गन्यू चनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है आज आप लोग बीचेक अपना नया टोपिक लेके आया हूँ जो कि पाउच प्रिंटिंग कहां से करवाएं कैसे करवाएं कौन सा करवाना चाहिए एकजांपल में जैसे आंटा का बहुत सारे मैं जैसे करता हूं जो मेरा फ्लावर मिल है मैं कहां से प्रिंट करवाता हूं कैसे प्रिंट करवाता हूं कौन सा प्रिंट करवाता हूं मसाले का टी का चिप्स का सर्फ का इस टाइब के बहुत सारे हमारे फ्रेंड करते हैं तो उसे पाउच कहां से प्रिंट करवाएं उन मैं अपना ही बिजनस के उपर सब्ते में एक दो वीडियो लाते रहता हूँ जो कि मैं अपना खुछ से अभी experience ले रहा हूँ और experience लिया हूँ सो इसके उपर मैं continue वीडियो बनाता रहूंगा जो भी बिजनस फिल्म आने वाले हैं हमारे दोस्त वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करते ले ताकि उनको दूसरे जो की यूटूबर्स हैं बहुत सारे दूसरे का आइडिया लेकर और ग्यान जो देते हैं उनका ग्यान से थो वजいます मैंने काफी सारे बिजनस ओने उन लेकिन में कहीं मेरा काफी ज़्लेज मिला तो मैं चाहरा हो कि मेरे बहुत सारे फ्रेंट हैं जो अपने इस टाइब का तो चली स्टाट करते हैं सो चैनल को लाइग और सब्सक्राइब कर देजेगा तो आप कहां से पहुंच प्रिंटिंग करवाए अपने प्रांड का तो दोस्तों आप नियर भाई कोई भी जैसे दिली होगा आपका दिली से ले सकते हैं बनावस में बहुत सारे पहुंच प्रिंटिंग से और आपकी स्टेट वाई इसको हैं कि कहां से आप को सिटे भज्यों का करवाने में क्यूंकि आप नियर भाई स्टेट में आपका बहुत सारेau पेन्च प्रिंटिंग से लगा हैं बंदे उनसे अप करकिजिए और आप पौन्ट प्रेंड अब च तो नोगों को बता दूंगा और सही कौन सा प्रिंटर सोगा कहां से प्रिंट करवाने हैं अगर भले ही इंडिया की कोई भी बंदे को हमारे सक्क्राइब दे सकता हूँ, तो आपको जो रोल दिख रहे हैं अभी वीडियो में, इस टाइप की रोल आते हैं, तो इनको किस टाइप से और कहां पर प्रिंट करवाएं, और कौन से ले, तो दोस्तों इसमें बहुत सारे बंदे को हमारे सक होते हैं, क्योंकि नए-ने बिजनस में उतरे हो सिल्ड होता है, नीची ऊपर और बीच में, बीच में सिल्ड होता है, तो करने को मतलब अविए फुली प्लेन सीट की तरह एक रहेगा, आपको रोल में रहेगा, और इसको प्रिंटिंग करवाने के लिए, नियर भाई प्रिंटर से आप संपर कर सकते हैं, और एक आता है, तो ए टाइप का होगया और दूसरा आता है इस टाइप का पाउंच जो आपको दिख रहा है जैसे बेसन, कुरकुरे, चिप, स्रिंक्स इस टाइप की पाउंच जो थ्री साइट लोक रहेगा और वन साइट ओपें रहेगा तो इसमें का हुआ कि आपको सिल्फ पैकिंग करना तो दोस्तो मैं यह बोलूँगा आपसे कि अगर आप कोई भीचिश का बिजनस से स्टाइट कर रहे हैं स्टाइट तो आप अपना फर्स्ट टाइम में प्रिंट रेडिमेंट अपने ब्रांड का ना करवाएं आप रेडिमेंट पाउंच खरीदे और वहां से आप एक्सप होगा होगा तो आप इसमें क्या किजिए कि रेडिमेंट पाउंचेस लिजी आप एक वीडियो उसके पर मैं बना दूँगा और अगर कोई भी दोस्त हमारे भी लेने चाहते हैं जैसे कि मैंने किया था तो मेरे काफी साथा रेडिमेंट पाउंचेस तिंचा इस्टेट से म आप के उपर कोई क्लेंब भी नहीं है है ना कोई जो ब्रांच का सेइल करें उस ब्रांट के ऊपर प्रती कोई यह अप लोग को किस अउपर ना ऑक तो एक वा साथ ही की चाइव प्र्रिंटिंग् तो इसमेडो टाइप की होती एक तो मिटालिक होती है जो plane printing मोलते है और दूसरा होता है electric printing तो आप लोगो मैं बोलूंगा कि आपको दूनों मेसे अगर कोई भी प्रिंटिंग करवाने है तो आप फर्स्ट टाइम एलेक्टिक प्रिंटिंग करवाईए एलेक्टिक प्रिंटिंग क्या क्या होता है कि इसमें काफी तीन तक आपका ब्रांट अगर मालीजे कि दुकान में रखा है तो डिस कलर नहीं होगा और जो मेटालिक प्रिंटिंग होत तो चली 50 gram की spices पहुंच के से start करते हैं सब उस masala की हल्दी आपको paint करवाना है 50 gram तो उसका कितना cost पढ़ेगा आपका minimum चली start करते हैं तो अगर first time आप पहुंच printing करवा रहे हैं दोस्तो तो आपको cylinder की requirement परती है minimum एक पहुंच के लिए एक size के लिए 6 cylinder की requirement होती है जिस पर आपका brand paint होगा और brand का design बनता है उसको तो दोस्तो उस एक cylinder की cost होती है पचपन सो से लेकर 6,000 रुप्या तो आपका 6 cylinder minimum एक size का एक brand में लगेगा आपका तो जोड लिजाए आप calculate कर लिजे खुच से चे पचे तीस पांच चार से भी पकरते हैं तो 30,000 minimum आपका इसका आगया cylinder charges एक size का एक brand का और उसमें minimum आपको same brand का 200 kg का print करवाना पड़ेगा आपको तो कितना हो गया 201 kg का आज का लबी rate जो चला है present time में वो चला है 240 रुपय से 260 रुपय तक के उपर आपको मिल जाएगा तो चलिए 200 kg कहीं मैं मानता हूँ पकरता हूँ तो हो गया आपका 200 into 26 माने 52,000 करने का बना 50,000 और 30,000 cylinder का minimum first time अगर print करवा रहे हैं आप दोस्तों तो आपको 80,000 प्या परने वाली है यह ध्यान रख लिए ओभी एक ब्रांड के लिए सेम अगर हल्दी धनिया मिर्च में उतरना चाहते हैं तो तीनों का 200 kg लेना पड़ेगा आपको और first time तीनों का चार्ज स्लेंडर का चार्ज 18 स्लेंडर आपको बनाना पड़ेगा design तो दोस्तों इसको कितना चार्जिस लगेगा जोड लीजिए आप एक का 80,000 रुप्या पड़ेगा अगर तीन ब्रांड में उतरना चाहते हैं तो कितना पड़ जाएगा आर्ट तरीका 24 दो लाख 40,000 रुप्या तो मैं आपको राय दूँगा कि आप अपने पहले डिडिमेट पहुंचे से स्टार्ट के जहां कि मेरा अभी तका experience है जहां तक मैंने अपना experience गेंड किया है अपना ताकि आप लोग कुल नुक्सान का सामना नहीं करना पड़े क्योंकि बात में से लिजिए ताकि आप इन लाइफ अगर फेलियर व्यू होना तो आपके पास इतना पूंजी वेस्ट ना हो फालतुका सारे पूंजी अपना बचा रहा है ताकि आप न्यू बिजनस या सीम टाइब के बिजनस अपने कोडिंग लॉंच कर सकते हैं जो कि सारे मैंने गलतिया कर चुके हैं इस सारे सारे अपना एक्सपरिंस मैं कम से कम 4-5 बिजनस कर चुका हूं और उसमें फेल हो चुका हूं फेल होने के बाद जो अभी में मने ओकर रहा हूं एकजिस्ट कर रहा हूं बिजनस में तब जाके मैंने एक moral value मिला मुझे कि नहीं बिजनस भी कुछ चीज है अगर इसमें continuity आप क्या है कि experience लेता रहे तो आपको फेल होने की समाना फेल होना है फेल होने इस क्या फरक पड़ता है अगर आपको बिजनस करने की मन है ना फेल होना तो यह सब चलता रहता है इसा बहुत छोड़ी चीज है बिजनस फेल में तो इससे आपको knowledge मिलता है एक failure क्या है अगर आप मिठाई की ही दुकान खोल रहे है ना दोस्तो तो अगर भी मिठाई की दुकान आपका नहीं भी चला ना तो मिठाई की दुकान आपको इतना एक छेना की रसुले कैसे बनाया जाते हैं उसको सिखा के ही जाएगा हो तो करेंगा फेलियर कुछ नहीं होते हैं आप जो फी फेल हो रहे हैं आप सिख रहे हैं वहां से यह मानी है आप इस टाइप की आपको चार्ज पर जाएगार प्रेंटिंग में और जो मैंने बोला आपको कि फर्स टाइम आप थ्री साइडेट प्रेंटिंग लिजिये प्रेंटिंग पाहूंच लिज जिये और अपना है जार से पक्षर फैल azto organized open arrived की आप ताकि आपको बिजनेस करते हैं जिससे उनको बहुत ही बड़ा लाइफ में जटका लगता है उनके पास जो भी पुंजी होते हैं वो सारे कसा अरे हो जाते हैं तो इसलिए मैं अपना experience उन्हों आप लोको देना चाहता हूँ अगर पाउच की जरुवत हो आप लोको नहीं मिल रहा है कहां से पाउच printing होता है और packing machine automatic इसके लिए क्या चाहिए अगर अपना brand ही print करवाना है तो नहीं मिल पा रहा है कम डेट में तो मेरे से आप लोग idea ले स सब्सक्राइब कर दिजेगा ताकि मैं आप लोग को लाइक वीडियो लेकर आता रहता हूं तो थैंक्यू सो मुच हाँ दोस्तों इस पार्ट में एक topic को बोला मैं भूल गया कि आप printing के लिए दो टाइप का printing होती है एक होती है metallic plane printing और दूसरा होती है electric printing तो हमेशा आप electric printing क printing ही अपने बाउच को printing करवाए यह बात मैं भूलना भूल गया था और दूसरा है कि सर्फ अगर पैकिंग कर रहे है इस पेसल ना तो उसके लिए तो इस पेसल इलेक्टिक प्रिंटिंग बाउच करवाए वरना आपको बहुत सारा नुक्सान की सामना करने पड़ेगी सो थ कि अ